पूर्टी को देखने और गोती प्यारी और अच्छी सी मूर्ती और मैं अपने व्लोग में आप सब को यह दिखाऊंगी और मेरे पीछे देख रहे हैं पचाची जी खड़ी हुई और बापी जी और साथ में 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 भाई की बेटी है जो हमारे साथ है हाँ प्रीशा भी है तो हमारे पिछे सीव मूर्ती जीस की मैं आप लोगों से बात की थी मैंने सीव मूर्ती का एक हम टूर बनाएंगे तो अभी मैं पूरा मंदिर का टूर आपको कराऊंगी और क्या कि हमने मंदिर में देखा हूँ आप लोगों कोई साथ से एर करूंगी तो चलिए हम अपना फरस है अभी आप फरस देख रहे हो तो धूप में ये इतना ज्यादा गरम हो जाता है कि हम इस पे पैर नहीं रख पाते और चपल तो हमें बारी ही निकालनी पड़ती है इसलिए हम बच्चों के साथ ही यहां पर जा नहीं सकते क्योंकि बच्चों के क्या हमारे भी पैर दर्शन करने आई है अभी बच्चे गए है पहले बच्चे दर्शन करेंगे उसके बाद फिर हम दर्शन करेंगे हम जो दूर से देखते हैं तो सिव मुर्ति यह लगेगी इतनी ज़्यादा हाइट नहीं है लेकिन जैसे ही हम पास जाते हैं तो पास से तो बहुत बड़ी आपको दिखाई देगी सीव मूर्ति और बहुत बड़ी हाइट है और इतनी सुन्दर लगती है कि जैसे क्या आप दोपैर को अत्य दोपैर को कलर अलग होता लेकिन इस टाइम तब जब लाइट लगती है तो ऐसा लगता है कि पूरी गोल्ड की बनी हुई है यह गोल्ड की यह वैसे पेंट ऐसा कर रखा है कि बिल्कूल गोल्ड जैसी लगती है और बहुत अच्छी लगती है और साथ में पारवती जी की यहां पे साइड में पारवती जी और उनके दोनों बच्चे साथ में बनाए गई हुए है जो पारवती के साथ में बेठे हुए है कारती के जी और गनेश जी तो पूरा सी परिवारी यहां पे है और साथ में नंदी जी भी है जहां पे होते हूं आपे नंदी जी तो होते ही हैं बच्चों ने दर्शन कर लिए हैं यह दिखाती हूं हम तब दोपैर को आये थे और यहां पे क्या है कि एरपोर्ट के बिल्कुल पास मे ही है तो पूरा दिन क्या है ऐसे प्लेन जाते रहते हैं तो हम तब दोपैर को आये थे तो यहां पे थोड़ी बहुत हम लोगों ने मस्ती की थोड़ा टाइम हम रुके बेठे पर यह था वहां हम पूरा घूम नहीं पाए क्योंकि फर्स की वज़ेसे फर्स इतना ज्यादा गरम था तो यहां तो यह है के पार्क है बहुत अच्छी जगह है आप यहां पे पार्क में आके बेठ सकते हो एक दो गंटाई आप यह बेठ ही अपनी फैमिली के साथ ही आप अकेले भी आते हैं लेकिन आप तब भी आते है जैसे सर्दियों का तो यह है आप दोपैर को कि साइड में हम थोड़ी देर पारक में आई यहां पे बेठे तो बेठने की भी बहुत अच्छी जगह है वैसे बहुत बड़ा है यहां पे काफी बड़ी जगह है लेकिन यह है कोवीड की वजैसे बहुत सी जगह बंद हैं स्युमूर्ति पे भी हम पूरा टूर कर नहीं पाए स्युमूर्ति का पूरा मैं आपको दिखानी पाई लेकिन इतना भी मैंने खुद देखा है उसी के मैंने वीडियो बनाई है और आप लोगों को दिखा रही हूं बनाके यहां पे बिल्कुल साथ में तब हम एंट्री करते हैं एक साइड में राम जी और सीता जी हैं और दो पैर को हम देखते हैं कलर अलग दिकाई देता है और रात को बिल्कुल गोल्डन जैसे यह लगता कि बिल्कुल गोल्ड कलर की है यह देखे तब कलर ओर था और अब कलर ओर है तो लाइट लगती है रात के टाइम बहुत अच्छा लगता है रात के टाइम आई तब भी मेरे को बहुत ही अच्छा लगा, बहुत स्कून मिलता है ऐसी जगह पे तब हम आते हैं, अपनी पूरा दिन की दोड़ भाग को लेकर बहुत सारी प्रेशानिया होती हैं मन में, तो ऐसी जोगों पे आके हम अपनी दुख तकलीफ जो भी होता है, जो भी प्रेशानिय होती है कुछ टाइम के लिए भूल जाते हैं, बहुत अच्छा लगा मेरे को सीव के दर्शन करके, सीमूर्थी बहुत अच्छी है, देखने में भी इतनी सुन्दर है, तो हम सब ने सीमूर्थी के दर्शन किए, ये रात का टाइम था, हम ज़्यादा टाइम रुक भी नहीं पाए क्योंकि अभी मंदिर को भी जल्दी बंद कर देते हैं, करोना की वजए से, जैसे सीमूर्थी है, सीमूर्थी के पिछे भी बहुत अच्छी जगह थी, लेकिन अभी वहाँ पे जा नहीं सकते हैं, सब बंद है, लेकिन जीतना भी मैंने खुद देखा है, उतनी वीडियो मै बनाई है, आप लोगों को दिखाने के लिए, तो यही, मैं यही बोलूँगे, आप तब भी विदिली जाते हो, तो रंग पूरी में सीमूर्थी है, तो आप एक बार उनके दर्शन जरूर करें, तो यहां पे बच्छों की अपनी मस्ती चली हुई है, प्रीशा पूछ रह चाची जी यहां पर लेकी आई थी, और जिस टम यह बनी थी, चाची जी ने बताया था कि वह हिसा इनन की सीमूर्थी को बनाई गया तो यह चाची जी के घर के बिल्कुल पास है, चाची जी के घर का और यह ऐसी मूर्थी की दूरी में यह फिरी 5 सат मिनट की है, तो आराम पूरी में है यह मैं आपको बताना चाहती हूं रगपूरी में स्वीमूर्ति है और आप आये कभी तो दर्शन करके जरूर जाना बहुत अच्छी जगह क्या पता आप तक आएं सारी जगे खुली मिलें आपको अभी तो भी तो बहुत सी जगे बंद थी हम जांजा भी घूम में हैं वो मैंने आपको दिखा दिया है तो अमने दर्शन तो देखो कर लिए सी मूर्ती के तो दर्शन कर लिए यह था यह बहुत अच्छा साइड में पार्क वगेरा बनाया बेठने की जगह है और पहले क्या था के सीव की जो जटा थी चाची जी ने बताया कि उसके अंद जाते थे उनकी एमानेता कि जैसे जटा से गंगा निकलती है वैसे यह गंगा निकलती है और लोग यहां पर आके नहा कर जाते थे तो अभी इसी वज़ेसे क्रोना की वज़ेसे वो सब चीजे बंद हैं अभी बिल्कुल यह है कि रात होने वाली है और रात को क्या है सारी अभी लाइटे बंद हो जाएंगी तो अभी दर्शन करने का टाइम अगर आप इस टाइम जाते हो तो आप साड़े आठ बजे के बाद मंदिर बंद हो जाता है और सुबह जाओगे तो सुबह च्छे आनी पैए तो हम दो पैर को आए थे तो धो पैर को इतनी ज्यादा लूप या जजादा थी तो हम थोड़ी देर में वापिस चले अब हम फिर श्याम को आए श्री मुर्ति के दर्शन करने और हमने श्री अपिर दर्शन कीए साथ मेन और पूरा श्य परिद ऑद बाती आया है वैक तने आम आती है जब शड़ मेरे आतोग शड़ होता है जुआ है कि अल्ग आप नहीं हाए खुट अटीब नहीं है अप्र अपरे आया, झाल जड़ ऊड़का है। मतलब यह बन तरकी रही है पितल के रही है जो बना रहा है उसका पेंट उत्ता है बढ़िया वाला उखराब नहीं उत्ता साल डुषाल टट धेर खरदेते है जब बारीश कामों समाता है तो चाची जी ने बताया के सी मूर्ती की स्थापना कैसे हुई क्योंकि उस टाइम पे सी मूर्ती बनाई थी तो चाची यहां पे आती थी चाची जी का घर बिल्कुल सी मूर्ती के पास में ही है सी मूर्ती रंग पूरी में और चाची जी भी रंग पूरी में ही रहती हैं तो चाची को पता है के कैसे कैसे बनाई गी और चाची जी ने बताया के सी मूर्ती की स्थापना कैसे की गई कैसे उसको बनाया गया तो अभी फिर लाइटे बंद होने लगी हैं सारी और मैं एक बार फिर सीमूर्ति को दिखाते हुए और हम सब ने दर्शन किये सीमूर्ति के और सब दर्शन करके वापिस घर को जाते हुए क्योंकि अभी थोड़ी देर में गार्ड भी बोलने लगे थे कि भी जल्दी दर्शन करो क्योंकि मंदिर का टाइम हो चुका है बंद करने का ज़्यादा देर तक अभी खुला नहीं रखते हैं कोविड के जैसे यहां पे चाची जी और भाबी में बाते हो रही थी इन दोनों का प्यार बहुत ही ज़्यादा है एक दूसरे के लिए यह दूसरे के भी गहर रहते भी नहीं है तो थोड़ी सी यह मस्ती कर रहे थे यह देखे दोनों का प्यार घर में भी ऐसे ही चाची और भाबी जी ऐसे ही रहते हैं चाची जी हमारी बहुत अच्छी है, सब को ही वो इतना ज़्यादा प्यार करती है, जितना ही बहुत से करती है, तो आप लोगों को मैं बोलूगी कि तब भी आप दिली आते हो, रन्पूरी की साइड आते हो, तो एक बार सी मूर्ती के दर्शन करना जुरू बहुत ही है, यह ल्टा सब व्लोग मैंने आप लोगों के लिए बनाया है, कि आप किस टाइम आक सके हैं, वो सब और क्या-क्या भी यहां देख सकते हो, यह सब मैंने इसलिए एक चोटे से व्लोग में बनाया और आपको मेरा यह व्लोग कैसा लगा, आपको कोमेंट करना है, बताना मेरे को अगर आप ठाले आ चुके हो रंगपुरी वो भी बताना और मेरी वीडियो को लाइक एंड सेर जरू करना उल्ट चैनल को सब्सक्राइब